सो, देखिए हम एक चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं that is about the friction. घर्षण क्या होता है, फिजिक्स का काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो Friction घर्षण, इसका सिंपल तरीके से मैं बताऊं, that is enemy of motion. ये डेफिनेशन कहीं लिखकर मत आना, लेकिन समझने के लिए बत-, समझा रहा हूं कि आपको समझ में आ जाए। ये मैंने बनाई है, that is enemy of motion. जो गति का शत्रु है उसी को हम बोलते हैं that is friction. जहां पर Friction ज्यादा होगा उस चीज पर मोशन कम होगा, जहां पर Friction कम होगा, घर्षण कम होगा, उस जगह मोशन गति ज्यादा होगा। क्लियर है। अब रटी रुटाई डेफिनेशन पर आते हैं, कह रहा है कि friction is the force that oppose the motion of one body over other. ये कह रहा है कि Friction एक तरीके का फोर्स है, ठीक है, अपोजिंग फोर्स फॉर मोशन। ये क्या करता है कि एक बॉडी का दूसरी बॉडी पर जो मोशन होता है उसको रेजिस्ट करता है, उसको रोक कर रखता है, that is friction. Clear है। इसमें क्या होता है कि सरफेस की इस तरीके से इंटरलॉकिंग होती है, ठीक है, इस तरीके से इंटरलॉकिंग होगी, और जितनी ज्यादा इंटरलॉकिंग होगी उतना कम मोशन होगा, उतना उस ऑब्जेक्ट का मोशन रिड्यूस हो जाएगा, उतना उस ऑब्जेक्ट की गति रुक जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप एक स्मूथ सरफेस पर चल रहे हो और एक ये उबड़ खाबड़ वाले सरफेस पे चल रहे हो, ठीक है, डिस्टेंस मान ली दोनों एक किलोमीटर है, क्लियर है, इतना सा ध्यान से देखना। अब स्मूथ सरफेस पर साधारण सड़क पर चलोगे तो आप पांच मिनट में पहुंच जाओगे, और एक किलोमीटर अगर आप उबड़ खाबड़ पहाड़ियों पर चलोगे तो पंद्रह से बीस मिनट आपको लग जाएंगे। मतलब आपको पता चल रहा है कि ये जो उबड़ खाबड़ होता है इसमें इंटरलॉकिंग, ये जो है ना इस तरीके से इंटरलॉकिंग बहुत ज्यादा होती है, इस कारण हमारा मोशन रुक जाता है। क्लियर है, इतना सा पता चल रहा है Friction के कारण। और Friction के लिए हम एक टर्म का यूज करते हैं, Friction के लिए हम एक टर्म का यूज करते हैं, that is necessary evil. क्या बोलते हैं, friction is an necessary evil. ध्यान से देखना, friction is an necessary evil, जरूरी भी है और ये नुकसान भी करता है, दोनों चीजें। Friction नेसेसरी जरूरी भी है, जरूरी कैसे, और एविल कह सकते हैं कि ये एक तरीके से नुकसान भी करता है। नुकसान किस केस में करेगा, मशीन हो गए, ठीक है, मशीन्स हो गए, मशीन्स के जो पार्ट्स वगैरह मोशन करते हैं एक दूसरे के रेस्पेक्ट में, तो मोमेंट होता है तो वहां पर Friction होगा, Friction जनरेट होगा, Friction के कारण वहां पर हीट जनरेट होगी, और हीट जनरेट होने के कारण वहां पर जो मशीनों के पार्ट्स होते हैं उनका वियर टीयर होना स्टार्ट कर जाएगा। मशीन के पार्ट्स my dear friend खराब होना स्टार्ट कर जाएंगे, तो मशीन की अपने को कॉस्ट बढ़ जाएगी, ठीक है, कॉस्ट बढ़ जाएगी, मेंटेनेंस का खर्चा बढ़ जाएगा, तो उसके लिए हम ऑयलिंग वगैरह करके Friction को कम करने की कोशिश करते हैं। यहाँ तक पता है कई बार हम फ्लूइड वाटर का भी यूज करते हैं ताकि हीट कम हो जाए, Friction कम हो जाए। तो देखो ये शत्रु तो हो गया एविल, लेकिन नेसेसरी भी है। नेसेसरी कैसे है, किसी सरफेस पर आप खड़े हो, वहां पर मान लो ऑयल गिरा दिया और वहां पर खड़े हुए आप खड़े रह सकते हो, स्लिप हो जाओगे, आप क्या हो जाओगे, स्लिप हो जाओगे, गिर जाओगे, आपको चोट लग जाएगी। तो उस केस में आपको Friction की नेसेसिटी है। अब आप कोई बाइक चला रहे हो, ध्यान से देखना, बाइक चला रहे हो, बाइक के व्हील्स में प्रॉपर ग्रिपिंग ही नहीं है, आपने ब्रेक लगाया और अगर Friction हो गई नहीं तो आप ब्रेक लगेगा नहीं, आपकी गाड़ी रुकेगी नहीं, आप स्लिप हो जाओगे, पता चला एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। तो इनके जो व्हील वगैरह होते हैं उन पर भी प्रॉपर ग्रिपिंग होती है, उसी का पैसा लगता है, ठीक है। प्रॉपर टाइम के बाद वो पहिए घिस जाते हैं, तो मैं कहता हूं कि व्हील को चेंज करवा लिया करो, क्योंकि उनकी प्रॉपर ग्रिपिंग नहीं बैठती है। अचानक ब्रेक लगाओगे आपकी गाड़ी टर्न पर स्लिप कर जाएगी, एक्सीडेंट होने के चांस रहेंगे। तो Friction की जरूरत भी है और नुकसान भी है, दोनों चीजें हैं, तो Friction का होना भी काफी जरूरी है। तो आपको इतना सा पता चल गया। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि Friction कितने तरीके का होता है, ऑप्शन में दे दिया two three four five, right answer बताओ। तो जो इसका राइट आंसर होगा friction is of four type, चार तरीके का होता है। एक होता है static friction जिसको हिंदी में बोलते हैं स्थैतिक, sliding friction जिसको बोलते हैं सर्पी, रोलिंग Friction बोलते हैं, ठीक है, जो रोटेट करता है इस तरीके से, जो कोई बॉडी ऐसे रोटेट कर रही है तो उसमें जो Friction लगेगा उसको बोलते हैं रोलिंग Friction. और ये होता है फ्लूइड, that is द्रव के अंदर, जो लिक्विड के अंदर होगा that is fluid friction. Clear है। यहाँ पर ये क्या होगा, लेयर के बीच में होगा, जो फ्लूइड की लेयर होती है उनके बीच में होगा। क्लियर है, okay. Now come to the first one, that is static friction. Static static friction क्या होता है? Static friction होता है जब बॉडी कोई भी रेस्ट की पोजीशन में, जब कोई भी बॉडी आराम की अवस्था में, कोई भी बॉडी आराम की अवस्था में, मान लो ये डस्टर इस पर पड़ा हुआ है, इस पर ये मैंने डस्टर रख रखा है, तो ये डस्टर इस पर एक स्थान पर पड़ा हुआ है, ये मतलब ऐसे मोमेंट नहीं कर रहा, स्लिप नहीं कर रहा, इसी जगह पर पड़ा हुआ है। तो जो डस्टर का ये सरफेस है, इसके और इस बोर्ड के सरफेस के बीच में एक तरीके से इस तरीके से कुछ ना कुछ इंटरलॉकिंग होगी, जिस कारण ये इस पर आराम से पड़ा हुआ है, तो वो हो गया that is static friction. उस केस में जो Friction होगा that is static friction. Clear है। First that is static static friction क्या होता है, ओके, static friction clear हो गया। सेकंड होता है कि स्लाइडिंग, कोई सरफेस स्लाइड कर रही है, मान लो ये फिसल पट्टी है, इससे किसी भी ऑब्जेक्ट को स्लाइड करके नीचे ला रहे हैं, तो that is यहाँ पर जो Friction लगेगा इसके अंदर that is sliding friction. Clear है, that is sliding friction. इस डस्टर को मैं स्लाइड करा रहा हूं इससे, तो यहाँ पर फिर भी इसके सरफेस के अंदर, सरफेस, इस सरफेस और इस डस्टर के सरफेस के अंदर जो घर्षण लगता है that is sliding friction. Clear है। ये क्या करेगा, मोशन को अवॉइड करेगा। मान लो यहाँ पर मैं ऑयल गिरा के फिर स्लाइड कराऊंगा तो और इजीली स्लाइड करेगा, ठीक है। तो पता चल गया that is second sliding friction. Now come to the third one, that is rolling friction. Rolling friction कौन सा, that is rolling friction. और कह रहा हूं कि रोलिंग Friction में जो कोई भी ऑब्जेक्ट का जो मोशन होगा उसको मोमेंट देना इजी होता है इन कंपैरिजन टू स्लाइडिंग। एक तो आप रोल, रोल, रोलिंग ऐसे रोटेट कर रहे हो तो ऐसे मोमेंट बहुत फास्ट होगा, मोमेंट काफी फास्ट होगा, that is in case of rolling friction. तो रोलिंग वही कह रहा है, कोई भी बॉडी ऐसे रोल करती है तो उसके बीच में, सरफेस के बीच में जो Friction लगता है, कोई भी बॉडी मान लो ये रोलर अगर ये रोटेट कर रहा है तो इसके सरफेस में जो भी Friction लगेगा that is rolling friction, ठीक है।
एग्जाम्पल बताओ तो बाइक, बाइक के व्हील में ये बाइक रोल रोटेट कर रहे हैं ना, रोल कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो Friction होगा that is rolling friction, ठीक है। थर्ड नंबर का रोलिंग Friction भी आपको पता चल गया। Now come to the fourth number का, that is fluid friction. Fluid friction होता है that is in case of द्रव, ठीक है, द्रव। अब लिक्विड की ये जो लेयर होती है, ध्यान से देखना, मान लो ये शहद गिराया तो शहद की लेयर के बीच में भी एक तरीके का फोर्स इसमें बाइंड होता है, तो वहां पर जो फोर्स होता है that is बोलते हैं उसको फ्लूइड Friction, जिससे यह मोमेंट नहीं कर पाता है, ठीक है। इससे बाकी अगर फ्लूइड Friction वगैरह नहीं होगा तो पानी की तरह फैल जाएगा शहद वगैरह। तो हर फ्लूइड में अपना डिफरेंट डिफरेंट Friction टाइप का मटेरियल होता है, अलग अलग Friction होता है। तो I think आपको Friction घर्षण के बारे में पता चल गया कि यह क्या कहता है, that is enemy of motion, जो गति का शत्रु है, जो गति का दुश्मन है, उसको Friction कहते हैं। Friction चार तरीके का होता है, स्टैटिक जो रेस्ट की कंडीशन है, स्टैटिक आराम की अवस्था, स्लाइडिंग जब किसी भी ऑब्जेक्ट को स्लाइड करवा रहे हैं, रोलिंग जिसमें रोटेशन होता है उसमें जो रोटेट बॉडी में जो भी Friction होता है, घर्षण होता है, और फ्लूइड Friction जब हम बात करते हैं that is about the liquid. चार तरीके का Friction है, यहां से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। I think आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। Thank you so much. Channel पर नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।